नमस्कार दोस्तो मैं मोन सिंगराना इमाचल क्रिशी जागरन से बोल रहा हूं मैं आज आपको लोकल लसन के बारे में जानकारी दूँगा तो सब से पहले मैं आपको इमाचल का जो लोकल लसने इसके लगाने का तरीका बताता हूं अपको केत में केत में डाल देना है और उसके बाद गारी जुदायी करके एक दो बार आपको मिट्टृ पलट्रनी है और जो भी अमारा और्गेनिक मेटरम ने डाला होता है इसमें उसको इसमें मिला देना है और उसके बाद आपने बीज लेना है और एक भी घा में लगबग एक कुंटल बीज लगेगा और बीज लगाने का तरीका बताता हूँ मैं आपको लाइन से लाइन की दूरी लगबग 20 सेंटिमेटर और बीज से बीज लगबग आपको 8 सेंटिमेटर पे लेना है यह देख सकते हैं आप और आपको जानकर यह खुशी होगी कि मानशल का जो भी लोकल लसन है यह हमारे दवाई के रूप में बहुत ही अच्छा इसका प्रयोग गया जाता है जो भी हमारे गुटनों जैसे गुटनों में दर्द होता है और शिरीर में कहीं भी गांठे चोटी मोटी हो जाती है इसके लिए इसका बहुत ही अच्छा उपजार है आप इसकी एक दो कलियां सुबासाम गर्म पानी के साथ ले सकते हैं जिससे कि हमारे गुटनों का दर्द कुछ ही दिनों में गाइब हो जाएगा और शिरीर अमारा बिल्कुल जो भी हमारी स्किन है बहुत अच्छी साथ सूत्री दिखाई देती है और आप इसका काड़ा भी पी सकते हैं पत्तों का साम को आप एक दो पत्ते इसके लेके पानी में उबाल कर रात को पी सकते हैं जिससे कि आपकी इम्म्निटी बढ़ेगी और सर्दी जख्वाम आपको नहीं होगा हम इसे और्गैनिक रूम में पूरा त्यार करते हैं गोबर की खाद गोब मुतर विग्यारा डालके इसको त्यार किया जाता है इसमें कोई भी अरसाइनिक खाद विग्यारा नहीं डालते इसकी मार्केट में बहुत ही अच्छी डिमांड है यह हमारे लग वग 100 रुपे किलो से उपर बिग जाता है यह देख सकते हैं आप अभी हमारा सौ दिन का हो चुका है यह लग वग 7-8 मिने की फसल है अभी यह अप्रेल और मई के बीच में निकलेगा अगर आप इसका बी कर सकते हैं यह हमारा लोकल लसन है इसका भीज हमने खुद दीतियार किया होता है इसकी बहुती मैंडिशन के रूप में पैचान है इसकी हाइट इतनी बड़ी नहीं होती ज्यादा बड़ा इसके कंदमनी होते हैं इसलिए इसकी बहुती अच्छी मैंडिशन बैल्यू है जब हम हमारे सद्धियों की बारिस हो जाती है उसके बाद हम इसके अंदर निड़ाई गुड़ाई करते हैं और खर्वत बार निकालने का कार्या करते हैं एक बार हमने इसमें निकालने से पहले निड़ाई गुड़ाई करनी है और लगवग तीन चार बार इसकी सिंचाई करते हैं इसको ज्यादा जरूरत नहीं है इसको एक दो बार से सर्दी की अगर पढ़ जाए तो बहुत ही अच्छी मान जाती है यह हमने लगवग एक बिगा में बीज आए हमारे पाड़ों में यहां पे खेत तोल चोटे होते हैं इसलिए तीन चार खेत हमने इसके लगाए हैं यह बीज में पलम का भीज चल गाया है जो मेरी पोजब रेटी है यह भी मई जून में त्यार हो जाता है यह देख सकते हैं आप हमारा मैंचल का लोकल रसन जिस कहा कि दिल्ली में बहुत ही अच्छा दिमांड है तो किसान भाईयो मैं आपसे बीदा लेना चाहता हूं अगर आपका कोई भी इनक्वारी हो तो आप हमसे संपर कर सकते हैं धन्यवाद झाल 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 धन्यवाद झाल झाल झाल